आज ये जो हमारे देश में अंदुलन चल रहा है अंदुलन के नाम से जो विरोधी ख़ड़े हुए हैं उनको देखकर और कुछ रिसर्च हैं जो भारत के रास्ट वादी लोगों ने निकाल कर रखिये हैं उस विश्या पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं मैंने पीछे कल भी आपसे कहा था जिस समय ये एक वीडियो मैंने डाला था जिस वीडियो का सीर्शक मैंने आपसे कहा था कि अगर हम गलत सीर्शक डालते हैं या गंदा सा सीर्शक डालते हैं तो फिर उस पर फेस्बुक या या यूटूब उसको फॉरवड करता है और अगर हम रास्ट भक्ती या रास्ट के फिवर में कोई शीर्शक डालते हैं तो वो तुरंद पकड़ लेते हैं और उसको वो फॉरवर्ड नहीं करते हैं बहुत सारे लोग शिकायत भी करते हैं कि यह आप इस तरह का थम्लिल क्यों बनाते हैं जैसे मैंने कल का थम्लिल बनाया अब म सामने इनको लोग पसंद करते हैं इसलिए इसमें यह जो एजनसियां हैं जो प्लेटफॉर्म्स हैं इनका भी बड़ा भारी रोल है तब ही मैं कहता हूं कि आप स्वयम से इसको शेयर करिएगा तब यह राष्टवादी चीजें सामने निकल कर आएंगे जो हम रिसर्च करक देखते हैं एक तो यह है कि श्रीलंका ने हमारे साथ एक एग्रिमेंट हो रहा था एसी टी पैक्ट कोलंबो पोर्ट को लेकर जिसमें भारत जपान और श्रीलंका शामिल था वह एग्रिमेंट उन्होंने तोड़ दिया है यानि कि तोड़ नहीं दिया एग्रिमेंट हुआ नहीं हो नहीं पाया था उससे वो पीछे हट गए हैं और उनकी जो तेहतर भी इंडिपेंडे की परेट थस्डे को हुई थी उसमें उन्होंने वहां पर चर्चाई यह थी कि प्रेसिडेंट राजपाक से ने उसको वापस ले लिया है और भारत के साथ वो आगे बढ़ना नह नहीं चाते हैं जापके साथ आगे बढ़ना नहीं चाते हैं इसका कारणा वहां पर बहुज सारे प्रोटेस्ट हुए वहां के लोकल लोगों ने बहुज सारे प्रोटेस्ट किए और वो लोग भारत के विरुद्ध वहांपर खड़े हो गए थे, इसलिए राजपाक सासरकार को ये लगा कि ऐसा ना हो कि मेरे खलाफ कुछ गलत हो जाए और जनता हमरे पक्षमें नहीं है, इस एग्रिमेंट के पक्षमें का सबका कहना है लंका के जो रास्ट के पक्ष में लोग हैं उनका सबका कहना है कि इस имость में पूरी फंडिग चाइना से हो रही थी यह जो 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 परीकlles वे उर्गों के पिरूद करने के लिए कि सामने करें 911 विरोद् विरोद्न कर रिये इस करें तो उसके बांद शिलंका सेखरोर कед यह क्यों कि बहुत क है क्यों कि इसका कारण एक और है चीन उस पर फंडिंग कर रहा था चीन नहीं चाहता कि भारत शिलंका के साथ रहे और उससे पहले भी आपने देखा होगा कि बैंगलूरू में कुछ कंपनियों के ऊपर हमले हुए थे उस हमले में भी चीन की फंडिंग का बात आई थी और चीन के ग्लोबल टाइम्स ने है कोई कंपनी सुरक्षित नहीं इनवेस्टमेंट सुरक्षित नहीं है और बात में पता लगा कि उसकी फंडिंग भी सीधा चीन से हो रही थी हला कि उस पर बैंगलूरू पुलिस ने मुकदमा बनाया बहुत सारे केसेस फाइल किये जो लोग फंडिंग कर रहे थे उनके के उपर केसेस फाइल की और बला बहुत को चल रहा था अब इस बात को भारस में आज के किसान अंदलों को जोड़कर देखते हैं हम सब जानते हैं कि आपको याद होगा जाट मूमेंट जिस समय जाट मूमेंट चला था जाट अरक्षन को लेकर हर्याने में पिछली जब ज इन्वेस्टमेंट बापस ले लिए थे यह बापस ले लिए एग्रिमेंट में या उन्होंने जो इन्वेस्टमेंट किया था वो इन्वेस्टमेंट से पीछे हट गए थे और इस बात पर भी उस समय कहा गया था कि यह सारा का सारा फंडिंग कहीं और से हो रहा था मैं इस को नहीं कह रहा हूं कि वाकई में funding हो रहा था इसके बाद वो जाट मुवमेंट के बाद फिर मुवमेंट चला गुजरात में पटेल मुवमेंट उसमें भी कुछ ऐसा ही हुआ और investment वापस लिया गया फिर सी ए के प्टेस्ट हुए जो लंबे समय तक देश को चाम करके रखा उसमें भी इन्वेस्टमेंट आगे नहीं आया और अब किसान मुवमेंट भारत में चला तो किसान मुवमेंट में भी इन्वेस्टमेंट चीन का जो भारत में आ रहा है चीन से उड़ोड के करोना के बाद जो भारत में इन्वेस्टमेंट हो रहा है वो भारत में इन्वेस्टमेंट ना हो और चीन में कमपनियां बनी रहें क्या उसके पीछे भी कोई इंटरनेशनल साजिश है क्या चीन इसके प आकट आगना बढ़ है क्योंकि यह जो पूर्ट है कोलम्भों पूर्ट है समयंард To 80 पर्संट भोर्ट के साथ होता है तो लंका की तो यह सोचेगा कि एगर अगर भारत के साथ होता है तो भारत भी सatब्कर करें और उसको अपने हाथ में रखे अच्छा रहेगा लेकिन चीन नहीं चाहता अब बात करते हैं किसान मुवमेंट के फिर से तो क्या किसान मुवमेंट एक बात यहां से निकल कर आती है क्या किसान मुवमेंट कहीं पीछे से चीन से चाहिए और दूसरी बात अगर उसको थोड़ा इन्वेस्टिकेटिव वे में चलेंगे तो जो ट्विटर या ट्विट किये गए पिछले दो-तीन दिन में जो ग्रेटा थंबर्ग ने किया ग्रेटा थंबर्ग के बारे में आपको मैं बता दू कि यह एक इन्वार्नम के बार और फिर इनको इंटरनेशनल खराती प्राप्ती हुई और फिर जहां जहां भी इन्वार्नमेंट को लेकर कोै इन्वार्नमेंट को लेकरकर कोई लोक सामने आये तो यह वहाँ पर पहुँच गई चुकि बच्ची थी गोद में उठाई गई और गोद में उठाते हुए गोद में उठाने से मतलब उनको सर पर रखा गए भई 15 साल की बच्ची देखो कितना कर रही है और धीरी-धीरी करके उसको धरती माता बना दिया यानि की इन्व पर्केटिंग कर रही है लेकिन इसके साथ रिहाना और ग्रेटा इन दोनों ने जो ट्विट किये मैं दो फरवरी और तीन फरवरी की बात कर रहा हूं दो फरवरी को जो ट्विट किया गया ये ग्रेटा थंबर्क के द्वारा उसने दो ट्विट किये एक ट्विट में तो उसने किसान मोमेंट के साथ हूं मैं ऐसा कहा लेकिन दूसरा टूइट उसे धोके से हो गया और जो धोके से टूइट हुआ उसको थोड़ी दिर बाद उसने डिलीट भी कर लिया लेकिन तब तक वो टूइट लोगों के पास जा चुका था चुकि इसकी बड़ी फॉलोइंग था वो टूइट में था टूइट यह हम सब जानते हैं कि टूइटर पर टूइट का इस्तेमाल किया जाता है उसको डूइट या हम बनाते हैं में जोकी समसार में जो कुछ लिखा था वो नवंबर 2020 से चल रहा था संसार में अब नवंबर 2020 से वो चीज़ें सामने आ रही थी और मज़े की बात ये है कि उस toolkit में जो नाम लिखे हुए थी कि ये moment कैसे खड़ा किया जाएगा संसार में कैसे चलेगा उसका international attraction कैसे होगा internationally recognized कैसे होगा और कौन-कौन उसमें tweet करेगा कौन उसको facebook पर डालेगा कौन इसको आगे forward करेगा कौन-कौन उसमें statement देगा ये सारा उस toolkit में लिखा हुआ था उस toolkit में ही रिहाना और ग्रेटा थंबर्ग का भी नाम लिखा था जिसमें कहा गया था कि ये लोग भी उसको tweet करेंगे अब ये लोग भी इसको tweet करेंगे तो मज़े की बात ये है कि जो hashtag बनाए गये थे वो hashtag जो आज चल रहे हैं Twitter पर वो hashtag भी इस toolkit में लिखे हुए थे जो धोके से ग्रेटा थंबर्ग उसको tweet कर चुकी थी जैसे solidarity with Indian farmers Twitter storm इसको हिंदी मगर हम कहें भारती किसानों के साथ एक जुटता Twitter पर तूफान यानि की solidarity with Indian farmers Twitter storm ये इस पर ये hashtag भारत में चला और अभी भी खूब चल रहा है इन में इसी मैंने जिस कहा toolkit में उनके नाम लिखे हुए थे और जिस प्रकार toolkit में जिस तरह से movement लिखा हुआ था वैसा ही movement चला अब आप सूचिए नवंबर में इस तरह के tweet होने शुरू हुए थे और अभी फरवरी चल रहा है नवंबर में किसान movement शुरू नहीं हो पाया लेकिन हमारे यहां वो पूरे संसार में उसकी preparation कर ली गई थी internationally एक शाजिस रच ली गई थी उस शाजिस के तहत उसको preparation कर ली गई थी और वो चलाया जा रहा था हाला कि मैं ग्रेटा थंबर की बात करूं तो वो Canada के एक MP जो की सरदार जी हैं उनके साथ उनके अच्छे उनके साथ उनके संबंद हैं उनके आपस में ट्विट ट्रंजक्शन होते हैं और उनकी आपस में बात भी होती है तो जो greater थंबर है या रिहाना की ट्विट हैं रिहाना को तो मैं ऐसे कह सकता हूं कि वो तो उनका PR पैसे जहां मिलेंगे वहां काम करेगा चुकि यह तो actor actress ह हैं यह performance देने वाले लोग हैं इन्होंने performance देदी कुछ उनको पैसा मिला होगा उन्होंने performance देदी यह सब कुछ हमारे यहां भारत में चल रहा है अब कोई कहे कि किसान movement से क्या लेना देना मैं मान सकता हूं इसका किसान movement से लेना देना नहीं क्योंकि ग्रेटा थंबर्ग इन्वार्मेंट लिस्ट हैं, इन्वार्मेंट पर प्रटक्शन के लिए काम करते हैं, लेकिन आज वो किसान मन चुकी है, रेहाना जो की एक गायका है, वो भी किसानों से उसका लेना देना है, मियाख खलीफा जो एक पोन एक्टरस है, उसका भी किसानों से बहुत कुछ लेन तो नहीं है क्योंकि मैंने कहा कि बैंगलूरू का मुमेंट हमने देखा बैंगलूरू में पकड़े भी गए चीन का उसमें कनेक्शन पाया गया चीन का उसके बाद Global Times ने स्टेटमेंट दिया उस स्टेटमेंट में Global Times ने कहा कि भारत में इन्वेस्टमेंट करोगे तो अच्छा नहीं होगा तुम कंपनी सहीद मिट जाओगे और अभी श्री लंका में जो प्रोटेस्ट हुआ वहां की सरकार के खलाफ और भारत से एग्रिमेंट न करने के लिए उसमें भी connection मिला चीन का और चीन की फंड़नी उसमें पाई गई क्या भारत में ये जो मूवमेंट चल रहे हैं जिसको मैं कह रहा हूँ कि किसान movement की toolkit पहले बनाई गई थी उसका एक पूरा plan बनाया गया था और वो plan कोई आज नहीं बनाया गया था आज से 5-6 मेहने पहले plan बनाया गया था कि कैसे भारत में भारत को unrest की तरफ ले जाना है वो अलग बात है कि जब आप किसी का पक्ष लेना शुरू करते हैं तो वो लोग सा भारतियों को चाहें वो जाने अंजाने में इस movement में शामिल हुए हो या फिर वो जान बूझ कर शामिल हुए हो उनको कोई बात पता हो या ना पता हो पता करने की कोशिश की हो ना कि यह बहुत सारी चीजें हैं कि वो क्या सोचते हैं लेकिन इन tweets को ध्यान देना पड़ेग कहीं और अच्छी गई हो और हम उसमें players हो हम उनके ही मैदान पर खेल रहे हो या खेल रहे हो और हम को लगता है सब हमारे कंधे पर चल हो लें और अभी तक ये लगता है इन ट्विटर्स के ट्विट और जो खुच की गई है कि ग्रेटर थंबर की जो और उसकी टूल किट में जो उसका नाम रिहाना का नाम हो और जो लोग tweet कर रहे हैं उनका नाम होना वही thumbnail इस्तेमाल होना वही hashtag इस्तेमाल होना जो नवंबर में document कभी पकड़ा गया था या अभी उस तरह के tweet पाए गये थे या इनों ने उस पर एक पूरी planning धोके से tweet कर दी थी ये सब विचार भारत को करने पड़ेंगे और ये देख प्रियास कर रहे हों ये सब विचार हमको करने पड़ेंगे इस तरह की वीडियो जिसको ट्विटर रोकने का कोशिश करता है जिसको YouTube रोकने की कोशिश करता है उसको forward नहीं करता है हाला कि मैं negative इसमें थाम्डेल देने वाला हूं क्योंकि negative थाम्डेल से YouTube को को समस्या नहीं होती उसको ये लगता है कि ये तो देश के खलाफ जा रहा है इसलिए वो लोगों को शेयर करते हैं लेकिन अगर वो रोकें तो आपको चाहिए कि आप उसको forward करें थैंक्यू very much